पिछले एपिसोड में एंडुमारी ने आकर अचानक से स्नेक टू पर अटैक कर दिया था, इसीलिए स्नेक टू हैरान हो गया था कि उसने इसके साथ में ऐसा क्यों किया। लेकिन तभी हमें पता चलता है कि यह तो असल में मैकडल है, जबकि वही स्नेक टू को अभी भी इसके बारे में कुछ पता नहीं होता। इसीलिए वो एंडुमारी से पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया। लेकिन वही हम देखते हैं कि चेन इसके बारे में जानकर काफी खुश हो गई थी और कहती है कि मैकडल तुम तो बहुत ही ब्यूटीफुल हो। लेकिन वही हम देखते हैं कि स्नेक टू भी गुस्से में मैकडल पर अटैक कर देता है, इसीलिए मैकडल भी अब अपने असली रूप में आ गया था और वो तुरंत ही चेन के पास में आ जाता है। लेकिन वही हम देखते हैं कि स्नेक टू अब इनके ऊपर काफी गुस्सा हो गया था, इसीलिए वो खंजर को अपने बॉडी से बाहर निकाल देता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि वो अपने पावर का भी यूज करके अटैक करने के लिए रेडी हो गया था और इनसे कहता है कि मेरे साथ में ऐसा करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई। वहीं हम देखते हैं कि होली गार्ड ट्वेल्व अब इस पर अटैक करने के लिए रेडी हो गया था, क्योंकि जख्मी होने की वजह से स्नेक टू की पावर कम हो गई थी और इसीलिए वे इस चांस को मिस नहीं करना चाहते थे। तभी हम देखते हैं कि हानियो भी इस पर अटैक करने के लिए जाना लगता है और कहता है कि हमें यहाँ पर अब टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। जिसके बाद हम देखते हैं कि होली गार्ड ट्वेल्व भी इसके लिए रेडी हो गया था और वे दोनों तुरंत ही स्नेक टू पर अटैक करने के लिए चले जाते हैं। मगर इसके बाद भी हम देखते हैं कि स्नेक टू इतना आसानी से हार मानने वाला नहीं होता, इसीलिए वो भी अपने स्नेक डीमन सीक्रेट टेक्निक को एक्टिवेट कर लेता है और वो इसका फर्स्ट क्लास वाले पावर का यूज करके इन पर अटैक करने लगता है। मगर इसके बाद भी हम देखते हैं कि वे दोनों इतना आसानी से इनके सामने हार मानने वाले नहीं होते, इसीलिए हम देखते हैं कि वे अपने आप को इसका अटैक से बचाने लगते हैं, जिसकी वजह से स्नेक टू अपने अटैक से इनका कुछ भी नहीं कर पाता। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि होली गार्ड ट्वेल्व अपने पावर को एक्टिवेट कर लेता है और फिर वो तुरंत ही स्नेक टू पर अटैक करने के लिए चला गया था। तब इसे देख स्नेक टू भी अपने आप को बचाने के लिए कोशिश करता है, लेकिन हम देखते हैं कि वो होली गार्ड ट्वेल्व के सामने कुछ भी नहीं कर पाता और इसीलिए होली गार्ड ट्वेल्व इसके ऊपर भारी पड़ने लगता है। मगर वहीं अब हम देखते हैं कि स्नेक टू भी इनके ऊपर काफी गुस्सा हो गया था, इसीलिए वो तुरंत ही अपने पावर को एक्टिवेट कर लेता है और इस तरह से वो होली गार्ड ट्वेल्व के ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है। मगर तभी हम देखते हैं कि हानियो ने यहाँ पर आकर इसे बचा लिया था, जबकि वही मैकडल भी डीमन के रूप में आ गया था और वो भी स्नेक टू पर अटैक करने के लिए कोशिश करता है, लेकिन स्नेक टू इसका अटैक से बहुत ही आसानी से बच जाता है। तभी हम देखते हैं कि स्नेक टू इसके वजह से और ज्यादा गुस्सा हो गया था और इसीलिए वो अपने और ज्यादा पावर का यूज करके इन पर अटैक करने लगता है। मगर इसके बाद भी हम देखते हैं कि हानू ने अपने आप को इसके अटैक से बचा लिया था और अब वो तुरंत ही इस पर अटैक करने के लिए भी आ जाता है, जहाँ पर कि स्नेक टू इसे रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर पाता। तभी अचानक से हम देखते हैं कि होली गार्ड ट्वेल्व इस पर अटैक करने के लिए आता है, लेकिन स्नेक टू ने भी इसे सही समय पर देख लिया था और इसीलिए वो इसका अटैक से अपने आप को बहुत ही आसानी से बचा लेता है। तभी वो गुस्से में अपने पावर का यूज करते हुए कहता है कि तुम मुझे कैसा हरा सकते हो, क्योंकि मैं तो डेविल का नोबल सन हूँ। मगर तभी हम देखते हैं कि हानियो आकर इस पर अटैक कर देता है, जिसे रोकने के लिए स्नेक टू कुछ भी नहीं कर पाता। लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि उसने किसी तरह से इसके अगले अटैक को रोक लिया था और तभी चेन भी अपने जायंट बियर का यूज करके इस पर अटैक कर देती है। लेकिन वही हम देखते हैं कि स्नेक टू अभी भी इनके सामने हार मानने वाला नहीं होता और वो कहने लगता है कि तुम इंसान तो हमारे सामने कुछ भी नहीं हो, लेकिन क्या इसके बाद भी तुम्हें लगता है कि तुम मुझे हरा पाओगे। अब इतनी बात कहने के बाद वो अपने पावर का यूज करके अटैक करता है, लेकिन हम देखते हैं कि हानि और होली गार्ड ने इसे बहुत ही आसानी से रोक लिया था और वे इसी का पावर का यूज करके इस पर ही अटैक कर देते हैं। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि स्नेक टू को इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती और वो इनसे कहने लगता है तुम्हें क्या लगता है कि तुम मुझे इतना आसानी से मार सकते हो, लेकिन शायद ये तुम नहीं जानते कि जब तक ऐसे सेक्रीफाइशियल पिलर यहाँ पर रहेगा तब तक मुझे मार पाना पूरी तरह से इम्पॉसिबल है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो फिर से अपने किसी सीक्रेट टेक्निक का यूज करने लगता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि चेन इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाती और वो इसके तरफ खींचते हुए जाने लगती है। मगर तभी हम देखते हैं कि हानियो भी अपने लाइट ग्रेविटी वाले पावर का यूज करके अटैक कर देता है, इसीलिए स्नेक टू अब इसके सामने ज्यादा कुछ नहीं कर पाता। और हानियो कहता है तुम्हें क्या लगा था कि तुम इतना आसानी से हमारे हाथों से बच जाओगे, मगर तभी हम देखते हैं कि स्नेक टू जोर जोर से हंसने लगता है। इसके अलावा वो अपने पावर का यूज करके आजाद भी हो जाता है और कहता है कि तुम सभी यहाँ पर जरूर मरोगे। तभी अचानक से हम देखते हैं कि चेन उसका पावर की तरफ जाने लगती है, लेकिन यह देखते ही होली का ट्वेल्व ने उसे सही समय पर पकड़ लिया था और इस तरह से वो चेन को बहुत ही आसानी से बचा लेता है। मगर वहीं अब हम देखते हैं कि होली का ट्वेल्व स्नेक के ऊपर काफी गुस्सा हो गया था और उससे कहता है कि अब तुम मरने के लिए रेडी हो जाओ। फिर हम देखते हैं कि वो अपने सूरज स्लैश वाले पावर का यूज करके स्नेक टू पर अटैक कर देता है, जिसके वजह से स्नेक टू अब इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाता। तभी हम देखते हैं कि हानियो भी अपने लेजर ब्लेड वाले पावर को एक्टिवेट कर लेता है और वो इसका यूज करके स्नेक टू पर अटैक करने लगता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि स्नेक टू इसमें बहुत बुरे तरीके से फंस गया था, इसीलिए वे दोनों एक साथ मिलकर इसे मारने में कामयाब हो गए थे। और तभी अचानक से हम देखते हैं कि वहाँ पर बहुत बड़ी ब्लास्ट होती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि स्नेक टू की सोल फिर से सेक्रीफाइशियल पिलर में चली गई थी ताकि वो फिर से रिकवर होकर बाहर आ सके। मगर वहीं हम देखते हैं कि चेन को होलिका ट्वेल्व और हानियो कहीं पर भी नजर नहीं आ रहे थे, इसीलिए चेन को इनके बारे में काफी चिंता होने लगती है और हम देखते हैं कि वो इनको आवाज भी लगाने लगी थी, लेकिन हम देखते हैं कि उसे किसी का भी रिप्लाई नहीं आता, इसीलिए चेन इस बात से काफी उदास हो जाती है और उसे लगने लगता है कि शायद वे दोनों इसमें मारे गए। मगर अभी भी हम देखते हैं कि होलिका ट्वेल्व और हानि को कुछ भी नहीं हुआ था, इसीलिए वो इसके सामने आकर कहते हैं कि तुम्हें क्या हो गया। जिसके बाद हम देखते हैं कि चेन इनको सही सलामत देखकर काफी खुश हो गई थी और कहते हैं कि तुम तो सच में बहुत ही औसम हो। लेकिन तभी वह देखता है कि स्नेक तो फिर से रिवाइव होने वाला है, इसीलिए हानि कहता है कि अब हमें यहाँ पर कोई भी अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए और हमें जल्दी से यहाँ पर हाओयू को बुलाना चाहिए ताकि वो इस सेक्रीफाइशियल पिलर को डिस्ट्रॉय कर सके। इसके बाद हम देखता है कि हानु यहाँ पर अपने सिग्नल को रिलीज करता है, जिसे देख हाओयू तुरंत यहाँ पर आ गया था और वो अपने पावर का भी यूज करने के लिए रेडी हो गया था। तभी हानियो हाओयू से कहता है कि अब यहाँ पर केवल तुम्हारा काम बचा हुआ है, जिसके बाद हम देखता है कि हाओयू भी इसके लिए रेडी हो गया था और अब वो अपने पावर का यूज करके सेक्रीफाइशियल पिलर पर अटैक करने वाला होता है। लेकिन तभी हम देखता है कि चेन को इसके बारे में चिंता होने लगती है और वो हानियो से पूछते हैं कि क्या वो इसे अकेले डिस्ट्रॉय कर पाएगा। तब इस पर हानियो कहता है कि हाओयू कोई ऑर्डिनरी बीस्ट नहीं है, इसीलिए लीडर ने अगर इसे अकेला करने के लिए बोला है तो फिर जरूर ही उनको हाओयू के ऊपर पूरा यकीन होगा। वहीं उधर हम देखते हैं कि हाओयू भी इसमें ज्यादा देरी नहीं करता, इसीलिए वो भी अपने पावर को एक्टिवेट करने लगता है और फिर तुरंत इसका यूज करके सेक्रीफाइशियल पिलर पर अटैक कर देता है। तभी हम देखते हैं कि स्नेक उस सेक्रीफाइशियल पिलर के अंदर छुपा हुआ था, लेकिन तभी उसे हाओयू के अटैक के बारे में पता चलता है, जिससे देख वो कहने लगता है कि ये तो वही है। और हम देखते हैं कि इसकी हालत पूरी तरह से खराब होने लगती है। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि वो हाओयू के पावर के सामने ज्यादा टाइम के लिए कुछ भी नहीं कर पाता और आखिरकार हाओयू सेक्रीफाइशियल पिलर को डिस्ट्रॉय कर देता है। वहीं उधर हम देखते हैं कि चेन इस बात से काफी खुश हो गई थी और कहने लगती है कि आखिरकार हम इसमें कामयाब हो गए। इसके बाद हम देखते हैं कि हानि और होलिका ट्वेल्व भी इस बात से काफी खुश थे क्योंकि आखिरकार वे अपने मिशन में कामयाब हो गए। तभी चेन कहने लगते हैं पता नहीं लीडर और लिनसिन के ग्रुप के साथ में क्या हुआ होगा।
जिस पर हानि कहता है कि तुम्हें इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लीडर का ग्रुप तो वैसे ही पावरफुल है, जबकि वही लिनसिन का ग्रुप पता नहीं क्या कर रहा होगा। वहीं उधर हम देखते हैं कि वेंगयुआन स्नेक थ्री पर अटैक करने के लिए जाती है, लेकिन स्नेक थ्री अपने शैडो का यूज करके उसे बहुत ही आसानी से रोक देता है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि सीमासियान भी अपने हैमर का यूज करके अटैक करने आता है, लेकिन वो भी इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाता। मगर वहीं उधर हम देखते हैं कि लिनसिन अभी कुछ नहीं कर रहा था और वो केवल ये सोच रहा था कि स्नेक थ्री को कैसे हराया जाए। तभी उसे आइडिया आता है कि स्नेक थ्री का असली पावर तो इसका शैडो है, इसीलिए अगर हमने यहाँ पर चमकीले लाइट का यूज कर दिया तो फिर इसके वजह से वो अपने शैडो का यूज नहीं कर पाएगा। वहीं उधर हम देखते हैं कि सीमासियान और विंगवान अभी भी स्नेक थ्री पर अटैक करने के लिए कोशिश कर रहे थे, लेकिन स्नेक थ्री अभी भी इनके ऊपर भारी पड़ रहा था और इसीलिए वे इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाते। लेकिन तभी हम देखते हैं कि लिनसिन अपने फिनिक्स वाले पावर का यूज करके अटैक करने के लिए रेडी हो जाता है और कहता है कि अब तुम इसके बारे में बिल्कुल भी कोई चिंता ना करो। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि स्नेक थ्री को इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती, क्योंकि उसे लग रहा था कि लिनसिन अपने इस पावर से उसका कुछ भी नहीं कर पाएगा। मगर हम देखते हैं कि उसे लिनसिन का प्लानिंग के बारे में कोई भी अंदाजा नहीं होता और इसीलिए वो इसका मजाक उड़ाता है कि क्या तुम इतना टाइम से ऐसा ही करने वाले थे। लेकिन तभी हम देखते हैं कि लिनसिन ने इसका चारों ओर अपने आइस फ्लेम वाले पावर का यूज कर दिया था, जिसकी वजह से यहाँ पर काफी उजाला हो गया था। तभी हम देखते हैं कि सीमासियान फिर से स्नेक थ्री पर अटैक करने के लिए रेडी हो गया था, इसीलिए वो इस पर अटैक करने के लिए बार बार कोशिश करता है, लेकिन हम देखते हैं कि वो इसका सामना कुछ भी नहीं कर पाता। तभी हम देखते हैं कि स्नेक थ्री भी अब इन पर अटैक करने के लिए रेडी हो जाता है और कहता है कि अब तुम सबका गेम ओवर हो गया। फिर हम देखते हैं कि वो अपना शैडो पावर का यूज करके सीमासियान पर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन यह देखते ही लिनसिन भी अपने फिनिक्स वाले पावर का यूज कर देता है, जिसकी वजह से स्नेक थ्री अपना शैडो का यूज नहीं कर पाता। तो अब इसका अगला पार्ट भी बहुत ही जल्द अपलोड हो जाएगा। लेकिन क्या आपको लगता है कि लिनसिन इस तरीके से स्नेक थ्री को हरा पाएगा? इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताना। और अगर आप इसके अगले पार्ट के लिए भी एक्साइटेड हो तो इस वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट जरूर कर देना।